क्लास नाइन्थ के सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। देखिए ये वीडियो <clears throat> Hindi और इंग्लिश मीडियम हर वो बोर्ड जहां पर NCERT पैटर्न फॉलो होता है उसके लिए ये बनाया गया है, बनाया गया नहीं बनाया जा रहा है। और इसमें हम हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्ड यूज़ करेंगे। बड़े क्लासेस में हिंदी ज़्यादा वर्ड नहीं यूज़ करते क्योंकि बड़े क्लासेस के बच्चे थोड़ा बड़े हो जाते हैं, थोड़े काफ़ी बड़े हो जाते हैं, आप लोग काफ़ी छोटे हैं, ठीक है। तो हम दोनों वर्ड यूज़ करेंगे, जिसके मतलब का जो शब्द हो पकड़ ले, और जिसको हिंदी नहीं आती वो इंग्लिश पकड़ ले, जिसको इंग्लिश नहीं आती वो हिंदी पकड़ ले, दोनों आते दोनों पकड़ ले, ठीक है। देखो Number System आप जानते हैं कि भाई संख्याओं के साथ खेलना आपकी बचपन की अदा रही है। संख्याओं के साथ मम्मी हम एक पेड़ा ले पे, हमको आधा पेड़ा दो, आधा एक, सब हम जानते थे। लेकिन वो अब वो दौर था जब हम पढ़े लिखे नहीं हुआ करते थे। हम मतलब हमारे जो पूर्वज नहीं कहना वो पढ़े लिखे नहीं थे। मैं बहुत उस समय की बात करता हूँ जब आ, लोग पेड़ों पे रहते होंगे आदिकाल, तभी तो Number System कुछ आता होगा ना कि एक चीज़, दो चीज़, तीन चीज़ बोलते नहीं होंगे वो। अभी Number System में नंबर्स का ज्ञान हमको जब हुआ, हमने नंबर्स को अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया, बांटा अलग अलग पार्ट में। तो पहले कितने पार्ट में बांटा उन नंबरों को समझ लीजिएगा। नंबर एक, जरा राइटिंग गंदी हमारी है लेकिन मैं अच्छा लिखने की कोशिश करूंगा। नंबर एक है नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर, मैं नंबर को शॉर्ट में एनओ लिखूंगा, नंबर को शॉर्ट में एनओ लिखूंगा, समझ जाना नंबर लिखा हुआ है। नेचुरल नंबर को कहते हैं प्राकृतिक संख्याएं, प्राकृतिक संख्याएं। राइटिंग गंदी है, जरा थोड़ा ध्यान समझिएगा। नाम से लग रहा है जो काउंटिंग नंबर्स होते हैं ना, जिनको गिनते हैं, एक चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए, चार चाहिए, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार, ये जितने नंबर्स होते हैं ये अब क्या है, ये सब नेचुरल नंबर्स हैं। और इनका एक इंडिकेशन होता होगा, भाई कुछ डिनोट करोगे ना इसको, तो इसको जिस लेटर से डिनोट करेंगे वो एन होगा। तो नेचुरल नंबर को किस लेटर से डिनोट करते हैं, एन से डिनोट करते हैं, ठीक है। दूसरा होता है होल नंबर, मतलब नंबर एक ही होते हैं, हमने उसको अलग अलग भागों में बांट दिया है। Whole number, whole number, whole number को हम कहते हैं पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं। तो पूर्ण संख्याएं भी वही हैं, केवल जीरो से स्टार्ट हो जाता है, zero, one, two, three and so on, और बहुत सारे नंबर इसमें होंगे, ठीक है। और इसको हम इंडिकेट करते हैं डब्लू से, है ना। अब इसके बाद हमको ज्ञान हुआ नेगेटिव संख्याओं की, पैसा देना धनात्मक, पैसा लेना ऋणात्मक, ठीक है। तो जब हमको <clears throat> जब हमको निगेटिव संख्याओं का ज्ञान हुआ तो हमने कहा पूर्णांक, पूर्णांक जिसको कि इंटीजर कहते हैं। अब आप कहेंगे अच्छा इस बार हिंदी पहले लिख दिया है, भाई देखो हिंदी तो हमारी मातृभाषा है। पूर्णांक में क्या होता है कि भाई जो इंटीजर्स होते हैं इसमें निगेटिव पॉजिटिव सब नंबर लेते हैं, जीरो वन टू, इधर संख्याएं बढ़ती हुई जाएंगी। आपका जब, जब आप कॉपी के सामने बैठोगे ना तो जो आपका राइट हैंड है वो बढ़ती हुई संख्या जाएगी और लेफ्ट हैंड घटते हुई। जब कॉपी के सामने आप मुंह करोगे, कॉपी पीछे रख ऐसे ना खड़े होना बोले आपने ये कहा था ये राइट साइड, इधर की बात कर रहा हूँ। और इधर निगेटिव नंबर आएंगे, माइनस वन माइनस टू, इस प्रकार से निगेटिव नंबर आएंगे। अब इसको इंडिकेट किससे करें? देखिए इंडिकेट तो लग रहा है कि इंटीजर है, इसको आई से लिखते हैं तो आई से लिख भी सकते हैं, लेकिन जो इंडिकेशन दिया गया इसको डिनोट करने का वो जेड दिया गया। जेड एक्चुअली एक जर्मन वर्ड है जिसका मतलब है यहाँ पर जहलन, Z A H L E N, Z A H L E N. ये जहलन वर्ड जर्मन वर्ड है, ये दिया गया और इसका मतलब होता है गिनना, टू काउंट, टू काउंट इसका मतलब होता है गिनना, ठीक है, टू काउंट गिनना होता है। और ये वर्ड आया है जहल से, संख्या को जो है वो जहल कहते हैं, Z H, Z A H L, Z A H L संख्या होती है, मतलब जेड ए एच एल जहल संख्या हो गई और जहलन वो काम हो गया, गिनना, ठीक है, तो वहां से जेड लिखा जाता है, ठीक है। अब इनमें से पॉजिटिव अलग कर दो, निगेटिव अलग कर दो, तो ये पॉजिटिव इंटीजर हो जाएंगे, ये निगेटिव हो जाएंगे, ये धनात्मक पूर्णांक हो जाएंगे, ये ऋणात्मक पूर्णांक हो जाएंगे। अगर आपसे इंटीजर कहेगा तो फिर सब लिखेंगे आप, ठीक है। लेकिन जैसे आपसे उसने कहा पॉजिटिव इंटीजर, तीसरा आपने कहा, इसी के दो पार्ट किए गए हैं, पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर और दूसरा इसने कहा निगेटिव इंटीजर, निगेटिव इंटीजर। देखिए जो भी NCERT डिस्कस की जाएगी उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन के क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन तो एक ही होंगे ना, सोल्यूशन तो वही होगा उसका। पॉजिटिव इंटीजर मतलब धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक, और ये ऋणात्मक पूर्णांक है, ऋणात्मक पूर्णांक, ठीक है। तो धनात्मक मतलब आप जीरो इंक्लूड करेंगे तो जीरो वन टू थ्री ये धनात्मक हो गया, और minus one minus two minus three लिखा उल्टा जाता है, इसको उल्टा लिखना, minus one minus two minus three लेकिन लिख दिया हमने। तो इसको इंडिकेट किससे करेंगे? इसको इंडिकेट करने के लिए आप क्या करिए, इसको लिख दीजिए जेड बना करके प्लस, इसको जेड बना करके माइनस, ठीक है। कहीं कहीं पर आई भी लिख देते हैं, इसको आई प्लस और आई माइनस भी लिखते हैं, तो कंफ्यूज मत होना, आई भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो ये चार प्रकार की तो ये संख्या है, मेन तो तीन तरीके की संख्या है, मेन ये तीन है, बाद में इस तीसरी को दो भागों में बांटा गया, धनात्मक और ऋणात्मक, पॉजिटिव इंटीजर और निगेटिव इंटीजर। अगला है रेशनल नंबर, परिमेय संख्याएं, इसको इंडिकेट क्यू से किया जाता है, ठीक है।
होते क्या हैं? अभी हमने पूर्णांक की बात की, इंटीजर की बात की। जिन नंबर को p अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां p और q क्या है, ये, ये जो p और q है ये इंटीजर है, इंटीजर है यानी पूर्णांक है, और शर्त एक है q zero नहीं होना चाहिए। शर्त ये लगी नीचे जीरो ना आ जाए। जैसे हम आपसे कहें फाइव पूर्णांक है, इंटीजर है, है क्या फाइव के नीचे कुछ है? फाइव के नीचे वन है, वन भी इंटीजर है, तो ये रेशनल हुआ, ये परिमेय हुआ। हम आपसे कहें जीरो, जीरो के नीचे वन हो सकता है। हम आपसे कहें सेवन, सेवन नीचे वन है। हम आपसे कहें थ्री बाई टू, अब आप कहें सेवन बाई फोर, ये सब कैसी संख्याएं हैं? सब संख्याएं आपकी रेशनल नंबर हैं, परिमेय संख्याएं हैं। अब जिनको पी अपान क्यू के फॉर्म में नहीं ले सकते वो अपरिमेय होंगी, वो अगली एक्सरसाइज में बताया जाएगा, ठीक है, अभी इस एक्सरसाइज में उसको नहीं बताया जाएगा। इसके बाद होती है प्राइम नंबर। प्राइम नंबर्स ऐसे लिखे दे रहे हैं, ठीक है। अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं। देखो अगर मुझे इंग्लिश में इसकी डेफिनेशन देनी पड़े तो आप लिखेंगे prime numbers are those numbers which are having two distinct factor, one is itself other is one. दो ऐसी संख्याएं जिनके दो अलग अलग गुणनखंड हों, अलग अलग फैक्टर्स हों, अलग अलग <clears throat> नंबर पे जरा मेरे शब्दों पे ध्यान दो, अलग अलग गुणनखंड हो, एक वो खुद हो, एक वन हो, ठीक। अच्छा अब बताइए वन प्राइम है, वन अभाज्य है? आप कहेंगे हाँ। वन के फैक्टर क्या होते हैं? गुणनखंड पढ़ा है ना आपने, एक वन होता है, ये खुद वन होता, हमने ये नहीं कहा, हमने कहा दो अलग अलग होने चाहिए। वन अलग अलग नहीं है, वन के वन ही है और वन ही है, दोनों सेम है, इसलिए वन अभाज्य नहीं है, पहली बात, ठीक है। तो, तो ये आपकी जैसे दो है, दो किससे कर सकता है? अपने आप से कर सकता है और वन से कर सकता है। अब आप कहेंगे वन भी तो, लेकिन हमने कहा दो अलग अलग संख्याओं से कटना चाहिए, अपने आप से कटे और वन से कटे अलग अलग, लेकिन वन जो है ना वो हर बार अपने आप से कटता है। तीन जो है वो अपने आप से कटेगा, वन से कटेगा। चार अपने आप से कटेगा, वन से कटेगा और दो से भी कटेगा, इसलिए वो प्राइम नहीं है। पांच प्राइम है, सात प्राइम है, आठ नहीं है, वन से भी कटेगा, दो से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, नौ नहीं है, तीन से कटेगा, ग्यारह। इस प्रकार से बहुत सारी संख्याएं हैं जो आपकी प्राइम नंबर्स हैं। अगला है कंपोजिट नंबर्स। अब इसका इंडिकेशन नहीं अलग से होता है। कंपोजिट नंबर्स भाज्य संख्याएं, भाज्य संख्याएं। जो संख्याएं, ध्यान समझिएगा, जो संख्याएं अपने आप से और वन के अलावा किसी और से भी कट जाएं, अपने आप से और वन, दो अलग अलग नंबर के अलावा किसी और से भी कट जाएं। अब फिर वहीं पर वन लटक गया अगर कि वन अभा वन भाज्य है कि नहीं है, वन कंपोजिट है कि नहीं है, वन नहीं है, क्योंकि वन अपने आप से अपने आप से अपने आप से बार बार अपने आप से करता है, कोई और नहीं है उसका रिश्तेदार है, इसलिए वन नहीं है। फोर है, फोर अपने आप से करता है, वन से करता है, अपने आप से करता है, टू से भी करता है। सिक्स है, अपने आप से करता है, वन से करता है, टू से करता है, थ्री से करता है। एट है, नाइन है, टेन है, बहुत सारा है, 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 जो ये है नहीं, ये है, है, ठीक है। तो ये आपके हो गए भाज्य संख्याएं। एक ऐसा नाम जिसको आपसे फिलहाल कोई मतलब तो नहीं है, लेकिन अब है तो है, उसको बता देते हैं हम, है ना। इसको नोट कर लीजिएगा। वीडियो बनाने का मकसद केवल ये है कि आपको जब टाइम मिले तब पढ़ लीजिए, और लेकिन पढ़ मत लीजिए ऐसे लेटे हैं, पढ़ रहे हैं बढ़िया, आवाज पेजे जुटे, लिखते जाइएगा तब समझ में आएगा, ठीक है। एक होता है को प्राइम नंबर, ये थोड़ा खतरनाक वर्ड है, को प्राइम नंबर, अभाज्य, सॉरी सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य, ये नाम आपकी बुक में नहीं होगा, अभाज्य संख्याएं। जरा समझने की कोशिश करो, दो ऐसी संख्याएं, दो ऐसी संख्याएं जो आपस में केवल वन से कटे और किसी से न कटे। दो ऐसी संख्याओं का ग्रुप जो केवल वन से कटे, दोनों संख्याएं किसी और संख्या से दोनों न कटे एक साथ। मतलब जैसे दो संख्याएं लिखेंगे तो पहली संख्या भी वन से कटेगी, दूसरी संख्या भी वन से कटेगी। अब आप कहेंगे कि पहली किसी और से कट जाए लेकिन उसी से दूसरी नहीं कटनी चाहिए। फिर समझिएगा, जैसे मैं कहूं टू कॉमा थ्री, एक पेयर ले लिया। अब वैसे तो ये अभाज्य संख्याएं हैं, लेकिन सह अभाज्य के लिए जरूरी नहीं है कि दोनों प्राइम ही हो, भाज्य अभाज्य हो। देखिए दो किससे कटेगा, अपने आप से तो कटेगा, वो तो छोड़िए, वो अपने आप से नहीं। दो, चलिए दो किससे कटेगा, एक से कटेगा। थ्री किससे कटेगा, एक से कटेगा। दो किससे कटेगा, दो से कटेगा, लेकिन दो से थ्री नहीं कटेगा। दोनों संख्याएं किससे कट रही हैं, केवल एक से कट रही हैं, इसलिए वो सह अभाज्य संख्याएं हैं, को प्राइम नंबर है। जैसे मैं एक ग्रुप दे रहा हूं six comma five, six prime number नहीं है, सिक्स अभाज्य नहीं है, क्योंकि सिक्स दो से भी करता है, तीन से भी करता है, छह से भी करता है, वन से भी करता है। लेकिन भैया फाइव और सिक्स दोनों किस संख्या से कटेंगे? एक ऐसी संख्या बताओ जो इसको भी काट दे इसको भी काट दे, वो केवल वन है। तो जो संख्या केवल वन से अगर दोनों पेयर कटें, दोनों जोड़े कटें, तो वो दोनों कैसी संख्याएं होंगी, सह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं EXERCISE 1.1 की। देखो ध्यान से, Hindi मीडियम वाले अपनी बुक Hindi में खोल लें, इंग्लिश मीडियम वाले अपनी बुक इंग्लिश में खोल लें, ठीक है। हम स्क्रीनशॉट दोनों के लगा देंगे चैप्टर के, जितने क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, उसको देख लीजिएगा, ना हो तो उसको पॉज करके रोक करके आप नोट कर लीजिएगा। अदरवाइज नेट पे NCERT की बुक अवेलेबल है तो आप देख सकते हैं वहाँ से, ठीक है। इसमें क्वेश्चन पहला कह रहा है कि zero is a rational number, can you write in the form of P upon Q where P and Q are integer. क्या जीरो एक परिमेय संख्या है, उसको पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं? देखिए पहला क्वेश्चन, जीरो एक इंटीजर है कि नहीं है, एक पूर्णांक है कि नहीं है? है। तो जीरो को क्या जीरो अपान वन नहीं लिख सकते हैं? यानी अगर मैं कहूं कि इसको पी अपान क्यू के फॉर्म में लिख रहे हो तो यहां पर पी क्या है, यहां पर पी क्या है, यहां पी है जीरो, और यहां क्यू क्या है, यहां क्यू है वन। क्या जीरो और वन दोनों इंटीजर है कि नहीं है, पूर्णांक है कि नहीं है? आप कहेंगे हैं। इसका मतलब इन्हें पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। आंसर हो जाएगा यस। तो केवल अब आप कहेंगे यस लिख दें तो काम चलेगा, भाई बुक उठाई पीछे आंसर देगा yes no yes no yes no yes no, नहीं चलेगा भाई। आपको यस के लिए बताना पड़ेगा ना कि जीरो को जीरो पॉइंट वन लिखा जा सकता है, जहां ऊपर भी इंटीजर है पूर्णांक है और नीचे भी पूर्णांक है, नीचे भी इंटीजर है, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है find six rational number between three and four. तीन और चार के बीच में सिक्स रेशनल नंबर फाइंड करिए। तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। मतलब कहने का ये है कि तीन और चार के बीच में छह संख्याएं ऐसी ज्ञात करो जो तीन और चार के बीच तीन से बड़ी हो और चार से छोटी हो। कई तरीके इसके हैं। नियम तो ये है कि जब बीच में ज्ञात करना है तो दोनों को जोड़ो और आधा कर दो। मतलब इसको पहली जो संख्या निकलेगी वो तीन बाई चार बटे दो यानी कि सात बटे दो आएगी। तो बिल्कुल तीन और चार के बीच में संख्या क्या आ जाएगी, सेवन बाई टू। फिर इन दोनों को ऐड करो, जोड़ दो, आधा कर दो, तो यहाँ एक संख्या मिल जाएगी। इन दोनों को जोड़ दो, आधा कर दो, यहाँ एक संख्या मिल जाएगी। इन दोनों को जोड़ के आधा कर दो, यहाँ एक संख्या मिल जाएगी। तो बहुत लंबी हो जाएगा, इतना दिमाग कौन लगाए। इसका सस्ता सा तरीका मैं बता देता हूँ। ये तरीका सस्ता है लेकिन उम्दा है और हर जगह एक्सेप्ट होता है। देखो तीन के बटे में क्या लिखा है एक, और चार के बटे में क्या लिखा है एक। शर्त ये है कि इन संख्याओं में जो डिनोमिनेटर होता है, जो हर होता है, वो समान होना चाहिए। है समान, कोई दिक्कत, अपने आप कर दिया हमने वन। अच्छा, आप चाहो तो अगर ऊपर नीचे दस से मल्टीप्लाई कर दो, कोई दिक्कत है नहीं है। अब देखो ये तीस बटे दस हो गया, चालीस बटे दस हो गया, नीचे तो समान संख्या हो गई। तीस और चालीस के बीच में कितनी संख्या है आपको मालूम है? Thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, नौ संख्याएं हमको मालूम है। और आपसे तो छह पूछ रहा है ये। तो अगर हमको कहा जाए <coughs> कि six rational numbers, six रेशनल नंबर्स को हम शॉर्ट में ऐसे लिख रहे हैं, छह प्राकृतिक छह परिमेय संख्याएं। अपनी अपनी भाषा चुनिएगा, परिमेय संख्याएं आपसे पूछ रहा है, राइटिंग गंदी है थोड़ी सी। तो देखो तीस से बड़ी एक इकतीस होगा। अब देखो आंसर मैच नहीं करेगा, आंसर अलग अलग तरीके से होता है। आंसर तो ये है दोनों को जोड़ के आधा करो, ठीक है, लेकिन ये आंसर सही है। इकतीस है, दूसरी संख्या क्या है बत्तीस है, तीसरी तैंतीस है, चौथी चौंतीस है, पांचवी पैंतीस है, अगली छत्तीस है, और सबके बटे में दस कर दो। चलेगा नहीं चलेगा? दौड़ेगा, कॉमा लगा दो यहाँ पर। तो ये संख्या आपकी तीस और तीन और चार के बीच में लाई करेगी। अगर आप भाग करके देखो ये थ्री पॉइंट वन आएगा, तीन दशमलव एक, इससे बड़ी है, थ्री पॉइंट टू, थ्री पॉइंट थ्री। अब देखो यहाँ पर भी छह संख्याओं में से ना भाई नौ संख्याएं थी ना, तो नौ में से छह तो लिया हमने। हम तीस ले लें, बत्तीस ना लें, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस ले लें। हम तीस लें, तैंतीस ना लें, बत्तीस ले लें, तो कोई भी छह संख्या उठा सकते हैं आप, ठीक है। ये सस्ता लेकिन टिकाऊ तरीका है। छः जितनी संख्या निकालनी हो कम से कम नौ तो निकाल सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा हो जाएगी तो क्या करेंगे, हमने कहा पचास निकालो संख्याएं, तो जोड़ के आधा करते करते तो हम ज़िंदगी में आधे हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, तीन बटे एक और चार बटे एक में हम सौ से गुणा कर देंगे ऊपर नीचे, चलेगा सौ से। अब तीन सौ से चार सौ के बीच सौ संख्याएं आपको मालूम, तीन सौ एक से लेकर के तीन सौ निन्यानवे तक जितनी चाहो उतनी लिख लो, ठीक है। तो ये तरीका होता है दो संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएं निकालने का या रेशनल नंबर निकालने का है। कृपया अपनी भाषा का ध्यान दें, ठीक। भाषा मतलब बोलने का नहीं, अभी तभी करके, मतलब यहाँ की भाषा के बारे में बात मैं कर रहा हूँ। अब कह रहे हैं थ्री अपान फाइव और फोर अपान फाइव, ये दो रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है कि नहीं है भाई? ऊपर भी पूर्णांक है, नीचे भी पूर्णांक है, इंटीजर अपान इंटीजर है कि नहीं है? तो इसके बीच में कह रहे हैं पांच नंबर बताओ। पहली शर्त हमने क्या बताई कि इसका जो नीचे डिनोमिनेटर है ना, हर, वो समान होना चाहिए। देखो तीन बटे पाँच लिखा है, ठीक है, और चार बटे पाँच लिखा है, तो अगर दोनों को ऊपर से दस से गुणा कर दें ऊपर नीचे चलेगा ना, ये नियम भी है, गुणा कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं ऊपर नीचे, ठीक है। अब तीस और चालीस के बीच में दस संख्याएं आपके पास हैं और आपको पाँच निकली है, निकलो तो फाइव रेशनल नंबर्स जो होंगे, five rational numbers, rational numbers, पांच परिमेय संख्याएं कौन कौन सी होंगी? तो आप कहेंगे एक इकतीस होगी, एक बत्तीस होगी, एक चौंतीस होगी, एक छत्तीस होगी, एक अड़तीस होगी। हम नहीं लिखेंगे बीच की संख्याएं, आंसर मैच नहीं करेगा, ध्यान रखिएगा। एक दो तीन चार पाँच कोई भी ले सकते हो आप, ठीक है। तो इसके बटे पचास कर दिया, इसके बटे पचास कर दिया, इसके अपान में पचास कर दिया, अपान में पचास कर दिया, अपान फिफ्टी कर दिया, कॉमा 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 मिल गया। समझ में आई बात? नहीं आई? आ गई, ठीक है। तरीका ये है।
देखिए, ये कह रहे हैं <clears throat> फोर्थ क्वेश्चन में कि कुछ बातें हमने कही हैं, ये सही है गलत है। तो आप कहेंगे सिंपल सी बात है, वो आंसर खोल लेंगे और आंसर जो सही हो सही, जो गलत हो गलत। जी नहीं, उन्होंने कहा उसके पीछे रीजन दीजिए। देखो पहला क्वेश्चन कह रहे हैं कि every natural number is a whole number, प्रत्येक पूर्ण संख्या है, जो प्रत्येक प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या है। देखो नेचुरल नंबर क्या होते हैं, वन टू थ्री फोर, और होल नंबर क्या होते हैं, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। अब बताओ वन नेचुरल है, प्राकृतिक है ना, वन पूर्ण भी है होल भी है, टू नेचुरल है होल भी है, नेचुरल है, यानी कि जितनी भी संख्याएं ये लिखी हैं वो इसके साथ आ रही नहीं आ रही। इसमें एक और एक्स्ट्रा है, ये तो बड़ा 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 भाई है इसका है, तो यानी कि आप कहेंगे ये सही बात है, यस सही आंसर है। आप ये एग्जाम्पल दे, दे लेंगे कि one two three four five natural number है, प्राकृतिक संख्या है और ये पूर्ण संख्या भी है, ठीक है। अगला क्या कह रहे हैं कि every integer is a whole number, प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या है। जी नहीं। अब बताइए माइनस वन एक पूर्णांक है, इंटीजर है नहीं, निगेटिव तो हो सकता है ना, तो minus one is not whole number. कोई भी एक, एक एग्जाम्पल उठा दूं कि भाई ये तो है नहीं, अपने आप फेल हो जाएगा। One minus one is not whole number, आप लिखेंगे माइनस वन पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है, संख्या नहीं है, मतलब ये इंटीजर तो है, तो यहां लिख दो integer minus one, integer minus one मतलब पूर्णांक माइनस वन, पूर्ण संख्या नहीं है, होल नंबर नहीं है। तो इसका मतलब ये चीज सही है नहीं, ये फॉल्स है, नो रॉन्ग है। Every rational number is a whole number, प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या है, नहीं, यही बात गलत है। अब बताओ हम अगर आपको कह दूं थ्री बाई टू, बताओ ये रेशनल है कि नहीं है? है, क्योंकि हमने रेशनल की डेफिनेशन पढ़ी कि उसको पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, तो थ्री अपान टू, थ्री भी इंटीजर है, पूर्णांक है, ये भी पूर्णांक है, लेकिन दोनों को डिवाइड करोगे तो क्या ये होल नंबर ऐसे नंबर आ जाएंगे, तो पॉइंट में आ जाएगा, दशमलव में आ जाएगा। Is not whole number, is not whole number, यानी आप कहेंगे थ्री बाई टू पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है। अब आप कहेंगे और, और हो सकती हैं, लेकिन इसका मतलब हर पूर्णांक एवरी रेशनल होना चाहिए, कोई ऐसी ऐसा ना हो जो नहीं है, ठीक है। तो ये पहली EXERCISE है, इसके नोट्स बना लीजिएगा, हिंदी वाले अपना हिंदी में देखेंगे, हम कोशिश करेंगे कि रेगुलर मैं वीडियो अपलोड करता रहूँगा। और अगर आपको लगी कि ये आपके लिए बेनिफिशियल है, राइटिंग थोड़ी गंदी है उसके लिए कुछ कर नहीं सकते हैं, अगर आपको लगे ये बेनिफिशियल है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, आपको रेगुलर, रेगुलर का मतलब जब हम बनाते रहेंगे, कोशिश करेंगे, वो आपको वीडियो मिलते रहेंगे। नमस्कार।